स्टूडेंट जी ने क्वेश्चन किए हैं, आपके पास भी कोई ऐसा क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। हाँ देखिए उन्होंने क्वेश्चन किए हैं 8.1 का क्वेश्चन क्या है भाई, 6 नंबर और 7 नंबर क्वेश्चन किए हैं। तो आइए हम बारी बारी से अच्छे से देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन है यहाँ पे हिंदी में है, इंग्लिश में भी हम लिख के लाए हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट इंग्लिश मीडियम से होते हैं, ठीक है, और हिंदी मीडियम से भी। तो हिंदी में प्रथम चतुर्थांश, आई मीन आप चतुर्थांश तो आराम से जानते हैं, जो कि आप 9 क्लास 8 क्लास या 10 क्लास से ही जानते आ रहे हैं, ठीक है। तो उन चतुर्थांश में से प्रथम कह रहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा प्रथम चतुर्थांश, ठीक, इसकी हमें जरूरत पड़ेगी प्रथम चतुर्थांश में, मतलब वृत्त में जो प्रथम चतुर्थांश है उनमें ही काम होगा, ठीक है। अच्छा, वृत्त इक्वेशन दिया हुआ है, समीकरण वृत्त का रेखा भी दिया हुआ है, और x axis द्वारा ना घिरे हुए क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना है। Find the area of the region in the first quadrant, जैसा हमने बताया कि प्रथम चतुर्थांश, ठीक है, बाय x axis द्वारा, ठीक है, और लाइन हमारा दिया हुआ है, circle इक्वेशन भी दिया हुआ है। आइए हम अच्छे से सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हमको जो दिया हुआ रहता है उसको हम यहाँ पे नोट करते हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन में कह रहा है कि यहाँ पे क्या कह रहा है, वृत्त, यानी वृत्त इक्वेशन दिया हुआ है और रेखा भी दिया हुआ है, ठीक है। तो एक वृत्त की जरूरत पड़ेंगे तो पहले हम वृत्त बना लेते हैं, ठीक है, और जो जो दिया है यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। अच्छे से हम आपको सिखाएंगे, आप बने रहिए वीडियो पे एंड तक, ठीक है। हाँ, तो सबसे पहले हम भाई एक वृत्त बना लेते हैं और अच्छा से बनाएंगे, क्योंकि फिगरे में दम रहता है, ठीक है। फिगर अच्छा से बनाइएगा, हाँ फिगर आप खराब कीजिएगा तो इसी में नंबर आपका कट हो जाएगा परीक्षा में, ठीक। तो फिगर आप अच्छा से बनाइएगा, ओके, हाँ अच्छा से एकदम बड़ा जैसा बनाइएगा ताकि देखने में भी अच्छा लगने लगे। चलिए भाई ठीक है, मेरा काम चलाऊ हो गया। अच्छा यहाँ तक क्लियर। इसके बाद हमको क्या दिया हुआ है भाई, दिया हुआ है यहाँ पे वृत्त इक्वेशन, मतलब जो circle का इक्वेशन है समीकरण, यहाँ पे लिखेंगे, मतलब circle का जो फार्मूला होता है पहले हम वो लिखते हैं। यहाँ पे वृत्त का फार्मूला क्या होता है, C I R C L E, मतलब यहाँ पे लिखिएगा वृत्त का फार्मूला, ठीक है। आप हिंदी मीडियम में भी मैनेज हैं तो मैनेज कीजिएगा, ठीक है, हाँ सेम टू सेम है, कोई मतलब ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे हम circle इक्वेशन लिख लेते हैं, x square plus y square equal to यहाँ पर आर स्क्वायर, इस टाइप का होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए आप मैच कीजिए, यहाँ से कंपेयर कीजिए कि x square plus y square equal to four है, मतलब r square it means it's a value four. तो अब हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, लाइक यहाँ पे हम क्या कह सकते हैं, यहाँ पे कह सकते हैं x square plus y square बराबर यहाँ पे क्या कह सकते हैं, टू स्क्वायर कह सकते हैं क्या। देखिए तो फोर है, फोर को हम टू स्क्वायर कर लिया मतलब आर स्क्वायर कर लिया, तो आर की वैल्यू यहाँ से क्या निकल गया, वेयर जहां पर आर इक्वल टू हमको टू मिल गया, क्या मिल गया स्टूडेंट जी, टू मिल गया, ठीक है। तो आर क्या है भाई, वृत्त है, ठीक है, वृत्त की त्रिज्या एक तरह से हो गया, ठीक है, ये हमारा त्रिज्या ही रिप्रेजेंट करता है यहाँ से। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमारा कितना निकल गया डिस्टेंस, टू निकल गया, मतलब वृत्त की त्रिज्या ये सब हमारा यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ क्या है, ये सब क्या है, आर बराबर टू, मतलब वृत्त की त्रिज्या है, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक कितना दूरी है भाई, टू है, मतलब वृत्त की त्रिज्या है। तो इसका हम इस, अगर इसका हम नियामक निकालें, ठीक है, इसका, इसका नियामक निकाल लेते हैं, ठीक है, पॉइंट निकाल लेते हैं।
तो नियामक निकालने के लिए क्या करना होगा, देखिए नियामक निकालने के लिए क्या करना होगा, x इक्वल टू जीरो रख दीजिए और एक बार y इक्वल टू जीरो रख दीजिए, ठीक है। तो देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लिखेंगे नाउ पुट। आप ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, अभी आपको नहीं समझ आ रहा है कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं, हम मेन पॉइंट यही है टू, ठीक है, यहाँ पे हम टू लिख देंगे, हाँ या नहीं भी लिख सकते हैं, एक बार पॉइंट निकाल लेते हैं, ठीक। यहाँ से यहाँ हमको मालूम चल गया टू, बस यही ज़्यादा मायने रखते हैं, हाँ कोऑर्डिनेट कोई ज़रूरी नहीं है निकालना, अभी फिलहाल निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हम x इक्वल टू और जीरो पुट करें इसमें, तो ये तो जीरो हो गया, तो वाई स्क्वायर मतलब, मतलब वाई बराबर कितना हो गया, टू हो गया, कुल मिला के हम यही बोलेंगे, तो वाई बराबर कितना हो गया भाई, टू हो गया, ठीक है। तो अगर हम x बराबर जीरो पुट किए तो y बराबर टू हो गया, एंड अगर हम y बराबर जीरो पुट कर दूं, y बराबर जीरो पुट कर दूं, तो ये x बराबर हमको टू दे जाएगा, x बराबर टू दे जाएगा। देखिए यहाँ देखिए आप, अगर हम x बराबर जीरो किए तो y हमको कितना मिल गया, टू मिल गया, लेकिन अगर x इक्वल टू टू आया तो y इस सिचुएशन में जीरो हो गया। तो ये हमारा फर्स्ट जो कोऑर्डिनेट है एक तरह से, ये हमारा x axis के लिए है, तो ये x बराबर टू हो गया, y कितना हो गया, जीरो हो गया, ठीक है, मतलब कौन सा ये वाला, और इसका हो जाएगा हमारा ये वाला, यहाँ पे x जीरो y टू, ठीक है ना, ये y axis पे आ गया। ओके क्लियर। अच्छा अब हमको वृत्त का तो काम हो गया, अब हम पता करेंगे, क्या पता करेंगे पता है, अब हम पता करेंगे कि हमारा जो लाइन दिया हुआ है, जो हमारा रेखा दिया हुआ है, वो रेखा मतलब ये इसे पॉइंट निकालेंगे, पॉइंट निकालने से पता चलेगा कि आखिर वो रेखा पास कहाँ से कर रहा है। ध्यान से मेरी बात सुनिए, ये जो रेखा दिया हुआ है, अब हम रेखा मतलब पता करेंगे इस सर्कल में से, इस वृत्त में से वो रेखा कहाँ से गुजर रहा है भाई, यहाँ से गुजरेगा कि यहाँ से, कि ओरिजिन से गुजरेगा, ये सब पता करना होगा। तो पता करने के लिए हमको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे लिख लेंगे नाव, मतलब रेखा समीकरण यहाँ पे लिखेंगे, जैसे यहाँ पे लिखा है ना कि सर्कल इक्वेशन या सर्कल फार्मूला, तो उसी तरह यहाँ पे लाइन इक्वेशन या लाइन हमारा जो गिवन है दिया हुआ है, ये सब x इक्वल टू हमारा √3 वाई दिया हुआ है, ठीक है, इतना है। तो यहाँ से अब ये रेखा किस पॉइंट से पास करेगा तो ये सब हम पता कर लेते हैं, ठीक है। हाँ तो देखिए पता करने के लिए कुछ नहीं, बस x equal to zero, because point निकालना होता है ना, x y पॉइंट निकालने उसी से हमको पता चल गया, तो x इक्वल टू जीरो रख सकते हैं, अपने मन से जीरो रख लिए। तो ये जब जीरो रख लिए तो ये हमका y क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, y बराबर भी जाहिर सी बात है जीरो होगा, आप देख रहे हैं, ठीक है। x यहाँ पे जीरो पुट किया तो इधर भेज दिया तो y इक्वल टू जीरो निकल गया, तो समझ रहे हैं ना, डाइट is. या फिर, या फिर y, ये पहले आप जीरो रख दीजिए, y जीरो, तो x बराबर इस कंडीशन में तो भी हमारा अगर y जीरो करते हैं तो √3 गुना जीरो मतलब ये x हमारा जीरो निकल जाता है। तो दोनों बगल से अगर हम कौन पकड़ते हैं तो हमारा वही आता है, ठीक है, रिजल्ट। तो कहने का मतलब अब हमारा कहाँ से पास करेगा भाई, ये लाइन ओरिजिन से पास करेगा। कहाँ से करेगा, ओरिजिन से, आई मीन ये मूल बिंदु यहाँ पर है, मूल बिंदु, इसका नाम रख लूँ, इसका नाम रख लूँ मैं ओ, ठीक है, यहाँ से पास करेगा। लेकिन अब आप ध्यान दीजिए, अब आप ध्यान दीजिए कि अब ये रेखा आई मीन लाइन, अब ये रेखा वृत्त के किस भाग से पास करेगा, तो इसके लिए पॉइंट निकालना होगा। नहीं समझा? देखिए मान लीजिए हम तो ये पता कर लें ये जो हमारा रेखा है यहाँ से पास करेगा, लेकिन वो भी किधर पास करेगा, इसी में पास करेगा, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है प्रथम चतुर्थांश। देखिए फर्स्ट quadrant प्रथम चतुर्थांश, ये हुआ फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, तो इसी में हमको देखना है। लेकिन अब ये पता करेंगे ये जो रेखा है मतलब यहाँ से तो पास करेगा, क्या वो इधर जाएगा या इधर भागेगा या इधर भागेगा या इधर भागेगा, मतलब वृत्त के किस भाग से, देखिए वृत्त का भाग जो है यहाँ से लेके यहाँ तक है, यहाँ से लेके यहाँ तक है, तो इतना सारा भाग में से आखिर ये रेखा कहाँ से भागेगा, मतलब कहाँ से गुजरेगा, कहाँ से पास करेगा, क्या पता इधर से पास कर जाए या इधर से या इधर से पास कर जाए। तो ये हम इस भाग से यहाँ से यहाँ तक पता करने के लिए हमको क्या करना होगा पता है, वृत्त का जो समीकरण दिया हुआ है और जो रेखा समीकरण है दोनों को मतलब कटौन बिंदु निकालेंगे, मतलब कि दोनों को सॉल्व करके पॉइंट निकालेंगे, एक्स वाई दोनों का कटौन बिंदु जहां पर आएगा वहां से पास करेगा। मान लीजिए यहाँ आएगा तो यहाँ से पास करेगा, यहाँ आया तो यहाँ से पास करेगा। तो चलिए इसके लिए बस कुछ नहीं है डियर स्टूडेंट, आप अच्छे से समझ जाइएगा। हाँ देखिए ना, वीडियो बने रहिए। तो हमारा फर्स्ट समीकरण क्या है, मतलब वृत्त और रेखा का समीकरण लेंगे भाई, किसका समीकरण लेंगे, वृत्त और रेखा का समीकरण लेंगे। मान लीजिए रेखा यहाँ पर आएगा तो वृत्त का समीकरण ये रहा, मतलब यहाँ पे फोर है, और रेखा का समीकरण ये रहा, तो हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं नाउ नाउ वृत्त का समीकरण है x square plus y square बराबर फोर है, ठीक है, या टू स्क्वायर है, बात बरोबर है। समीकरण वन मान लेते हैं, एंड एंड रेखा समीकरण क्या है भाई, x equal to root three y है, इसको हम टू मान लेते हैं। तो यहाँ से एक्स वाई का अगर हम पॉइंट निकाल दें तो हमको पता चल जाएगा, ठीक है, कि रेखा जो है वो वृत्त के किस हिस्सा से गुजरेगा। तो चलिए देखिए, मान लीजिए ये वाला पॉइंट हम इसमें रख देते हैं, देयरफॉर, ठीक है, ये वाला हम पॉइंट यहाँ रख दिए तो हमको क्या मिल जाएगा भाई, हमको मिल जाएगा रूट थ्री वाई का होल स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बराबर फोर मिल जाएगा। देयरफॉर यहाँ पे हम करते हैं बिकॉज में स्पेस कम है, तो ये तो मिल गया मतलब रूट थ्री का स्क्वायर मतलब three y square, three y square plus y square मतलब फोर वाई स्क्वायर बराबर फोर मिल गया, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, y square equal to one मिल गया, मिल गया जी। तो y बराबर क्या मिल गया, y बराबर प्लस माइनस, मतलब एक प्लस वाला लिख लेते हैं, माइनस की कोई जरूरत नहीं है। Y बराबर प्लस वन मिल गया और एक y बराबर माइनस वन भी मिल रहा है, माइनस वन लिख दीजिए, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है बिकॉज हमको फर्स्ट quadrant देखना है, ठीक है, प्रथम चतुर्थांश में जो कि प्लस वाला आता है, आप अच्छी तरह जानते हैं, नाइन्थ क्लास में ये सब पढ़ाई किया करते हैं। तो y की वैल्यू आ गया, अब हमको क्या चाहिए, x की वैल्यू चाहिए, तो ये वाला y पॉइंट ना इसमें पुट कर देते हैं, ओके। तो यहाँ पे लिखेंगे फ्रॉम, फ्रॉम वन से, तो y की वैल्यू कितना आया, वन निकाल लिया, तो वन यहाँ पे पुट कीजिए, क्या पे यहीं पे पुट कर लेते हैं बिकॉज हमको x चाहिए ना, तो वन यहाँ पे पुट कर लिए, तो देखिए वन स्क्वायर मतलब वन है, वन को इस साइड कर दिए, चलिए लिख के बताएंगे, एक्स स्क्वायर बराबर फोर और माइनस वन हो गया, मतलब ये तीर हो गया, तो एक्स स्क्वायर बराबर तीन ही हो, तीन हो गया, तो एक्स बराबर कितना हो गया जी, रूट थ्री हो गया। आप प्लस माइनस भी कह सकते हैं बिकॉज ये स्क्वायर है, तो प्लस माइनस हो गया रूट थ्री, ठीक है। तो प्लस वाला लेंगे क्योंकि हमको फर्स्ट quadrant देखना है, ठीक है। माइनस वाला मिटा दीजिए, हटाइए माइनस वाला। तो x वैल्यू ये निकल गया, y ये निकल गया, मतलब x रूट थ्री निकल गया, y वन निकल गया। अब देखिए रूट थ्री को अगर हम मतलब सिंपल से लाएं तो रूट थ्री बराबर क्या हो जाता है, लाइक रूट थ्री का मान होता है जो वहाँ पे ग्राफ में हमको दिखाना होगा ना भाई, हाँ। तो रूट थ्री का मान क्या होता है, like one point seven three two इसी टाइप का होता है, मतलब वन पॉइंट सेवन आप याद रखिए। तो वन पॉइंट सेवन देखिए x का वैल्यू है कितना, रूट थ्री, तो ये वाला x हमारा काम कर रहा है, तो x हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है, टू है। ध्यान सुनिए, यहाँ से लेके यहाँ तक टू है, हमको क्या चाहिए रूट थ्री, तो मतलब वन पॉइंट सेवन कहाँ आएगा, मान लीजिए यहाँ वन आया, इसका इसका आधा यहाँ वन आया, तो वन पॉइंट सेवन लाइक यहाँ पे मान लेते हैं, तो ये आया हमारा रूट थ्री की वैल्यू, रूट थ्री यहाँ पे लिख लेते हैं, रूट थ्री बराबर कितना है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, मतलब वन पॉइंट सेवन सेवन रहने थे, मेरे में स्पेस कम है, ठीक है। तो इतना आया, तो ये तो x की वैल्यू आया, लेकिन y की वैल्यू क्या आया, देखिए x वैल्यू ये आया, लेकिन y की वैल्यू वन आया, तो y हमारा वन है, ये वाला y है, ये वाला y है, यहाँ पे दे दीजिए y डैश और यहाँ पे x, ठीक है, x डैश ये लिख सकते हैं। तो ये वाला हमारा y है, x हमारा यहाँ से यहाँ रूट थ्री तक आया, यहाँ तक जो कि वन पॉइंट सात है, मतलब अप्रॉक्स समथिंग, और हमारा वन आया, तो यहाँ से लेके यहाँ टू है, देखिए यहाँ से लेके और यहाँ तक डिस्टेंस जो दूरी है वो हमारा टू है त्रिज्या, तो इसका बीच हाफ यहाँ आएगा वन, ठीक है, तो यहाँ आएगा वन, तो समथिंग समथिंग एक सीधा ले लेते हैं, सीधा सीधा यहाँ आया, तो यहाँ आया, ठीक है, यहाँ से पास करेगा हमारा रेखा ये वाला और ये वाला, मतलब इस तरह आया, इस तरह पॉइंट आया, इस तरह आया जी, इस तरह, इस तरह, तो ये, ये यहाँ पूरे पास कर जाएगा रेखा, इस तरह से पास करेगा अब रेखा। तो पता कर लें ये रेखा हमारा इस तरह से पास कर दिया। और रेखा का इक्वेशन क्या है, रेखा का समीकरण है x बराबर रूट थ्री वाई, और वृत्त का समीकरण कहाँ पे लिख लूँ, चलिए यहीं पे ई वाला लिख लिया, ये वाला लिख लिया, लीजिए वृत्त का समीकरण, ठीक है, हाँ तो क्लियर। अब देखिए, अब ये वाला पॉइंट ये वाला पॉइंट मिला दीजिए, ये कहाँ गया, ये वाला मिलेगा जी, हाँ हाँ ये वाला मिलेगा कि यहाँ पे अगर हम थोड़ा मतलब मेरा वृत्त सही से गोल नहीं हुआ, समझ रहे हैं ना, वृत्त गोल नहीं हुआ, इस तरह होगा, इस तरह से होगा। हाँ आप अथी कीजिएगा ना, थोड़ा गोल कीजिएगा ना सही से, देखिए इतना की दूरी कम हो गया, ये ज़्यादा हो गया, ठीक है, तो ये इसलिए थोड़ा मेरा ये तिरछा हो गया, बट ये सीधा होगा, इस टाइप का होगा, इस टाइप का। तो अब देखिए ध्यान से देखिए यहाँ पे बस हो गया काम खत्म, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। मेरा वीडियो भले ही बड़ा होता है लेकिन काम का होता है। तो ये जो हमारा यहाँ से है, यहाँ से लेके यहाँ तक जो है, ये हमारा रेखा वाला हिस्सा है, मतलब ये इस तरह से लाइन है, इस तरह से इस तरह इस तरह, ये सीधा है ना, इसी तरह सीधा से लाइन है। लेकिन ये वाला जो ये हमारा वृत्त है, ये हमारा क्या है डियर स्टूडेंट, ये वृत्त का छायांकित भाग है, मतलब वृत्त का हिस्सा है, इस तरह से रंगीन हुआ, ठीक है।
तो अब हमको क्या चाहिए, यही वाला पूरा हिस्सा निकालना है, ठीक है, यही वाला पूरा हिस्सा निकालना है, काम खत्म। तो बस अब कुछ नहीं, काम खत्म, इसको हम मिटा देते हैं। Now look here dear student जी, अब ना अब इसका नाम हम रख लेते हैं ताकि इसको बुलाने में पुकारने में अच्छा हो, ठीक है, नाम लेके पुकारना अच्छी बात है, हाँ, ताकि उन, इनको भी समझ आ जाए कि हम इन्हीं को पुकार रहे हैं। तो नाम रख देते हैं कुछ, इसका नाम तो ओ रख दिया, मतलब ओ जैसे हम बोलेंगे आप इसको पुकारिएगा। अच्छा, इसका नाम क्या रख लूँ, एक यहाँ पॉइंट है, एक यहाँ पॉइंट है, ये वृत्त का पॉइंट है जो कि यहाँ से यहाँ टू है, तो इसका नाम हम पी रख लेते हैं, ध्यान से देख पी, और इसका नाम हम ए रख लेते हैं, जैसे ए बोलेंगे आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, और इसका नाम हम बी रख लेते हैं, इसका नाम बी रख लिया, इसका नाम, ठीक है, बी है, बी है, ये बी है, जैसे बी बोलेंगे आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, ओके। तो हमको क्या निकालना है, हमको ये पूरे निकालना है, पूरे, ठीक है, और पूरे में यहाँ पे पता है दो हिस्सा लग चुका है, एक यहाँ से यहाँ हिस्सा और एक यहाँ से यहाँ हिस्सा, तो दोनों ऐड कर देंगे, ठीक है, हाँ। तो हमको पूरे निकालना है तो हम यहाँ पे लिखेंगे नाव, नाव ये पहले की है, ये सब पहले की है, नाव, नाव क्या एरिया निकालना है मतलब क्षेत्रफल, तो ए आर ई ए आप लिखिएगा, मतलब कि क्षेत्रफल मतलब इतना का क्षेत्रफल, एरिया ऑफ, देखिए बता रहे हैं एरिया ऑफ, हिंदी में भी बता रहे हैं। एरिया हमको क्या निकालना है, पूरे निकालना है, तो ओ से लेके चलेंगे, मतलब यहाँ से लेके चलेंगे फिर यहीं पहुंचना है, तो ओ और यहाँ पे डायरेक्ट पी आ जाते हैं, ओ पी बी ओ, ठीक है, तो ओ पी बी ओ, समझ आया जी। देखिए ओ से चलें, यहाँ से फिर यहाँ आ गया, फिर यहाँ आ गया, फिर यहाँ आ गया, ठीक है, तो ओ पी बी ओ, अच्छा इतना का निकालना है, बराबर यहाँ कर दूं, ये यहीं पे कर दूं। अब इसमें देखिए दो गो बटैया लग गया है, मतलब हिस्सा है, एक यहाँ से यहाँ है, मतलब ये त्रिभुज बन रहा है और एक ये वृत्त ऐसे बन रहा है, तो इसमें अब क्या हो जाएगा, ओ मतलब आप हिंदी में लिखेंगे इतना का क्षेत्रफल लिखिएगा, तो यहाँ पे देखिए ओ ए बी, ठीक है, ओ ए बी ओ ले लेते हैं, area of O A B O, ठीक है। अब प्लस, क्योंकि ऐड है मतलब इसी में जुड़ा हुआ है, सटा हुआ है, ऐड है, तो अब क्या होगा, इतना तो हो ही गया, इतना हम लिखिए लिया। अब ए पी बी, देखिए ए ऐसे गया, पी इस तरह आ गया, तो यहाँ पे लिखेंगे एरिया ए आर, एरिया ऑफ, यहाँ पे लिख लूँ क्या, ए पी बी, ठीक है, इतना ए भी लिख दीजिए, ए पी बी ए, देखिए ए पी बी ए, ठीक, दोनों को ऐड कर दिया, मतलब कुल मिल गया इतना, इतना बराबर। अच्छा अब क्या करूं भाई, अब देखिए यहाँ पर आप यहाँ से आप दो रास्ते से आगे बढ़ सकते हैं। एक रास्ता आपका ये है कि यहाँ पे ये देखिए ये त्रिभुज बन रहा है, यहाँ से लेके यहाँ तक त्रिभुज बन रहा है, तो एक त्रिभुज का क्षेत्रफल आप निकाल सकते हैं, नहीं तो आप इंटीग्रेशन मेरे जैसा लगा सकते हैं, ठीक है, और इसमें भी इंटीग्रेशन लगाएंगे तो आप त्रिभुज का क्षेत्रफल भी आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, हाँ।
तो चलिए हम यहाँ पर जो है ना इंटीग्रेशन ही करते हैं। तो लिमिट कहाँ से कहाँ जाएगा इंटीग्रेशन का, तो यहाँ से जीरो है मतलब ओ है, मतलब एक पल के लिए जीरो है, यहाँ पे शून्य है, ठीक है, शून्य से चला यहाँ, यहाँ तक टू आया है, लेकिन यहाँ से यहाँ तक हम देखेंगे त्रिभुज का पहले इसका काम करेंगे तब इसका काम करेंगे। तो यहाँ से यहाँ देखिए कितना है, रूट थ्री है, क्या क्या है डियर स्टूडेंट जी, यहाँ से लेके यहाँ तक रूट थ्री है, तो जीरो से लेके रूट थ्री तक जाएगा। समझ में आया जी, इंटीग्रल ऑफ जीरो से लेके कहाँ तक जाएगा डियर स्टूडेंट जी, रूट थ्री तक जाएगा। अच्छा, उसके बाद तो आपको पता है ये क्या है, रेखा है, यहाँ वृत्त अभी देखिए वृत्त टच नहीं हुआ है, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ तक देखिए सिर्फ रेखा में टच हुआ है, ये रेखा, और वृत्त तो ये वाला हिस्सा में, तो रेखा वाला क्या है समीकरण, मतलब y बराबर, y बराबर निकालना होता है, क्योंकि यहाँ पे x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो y dx डायरेक्ट लिख लिया, बाद में हम रखेंगे y का मान, फिर प्लस, अब इसका देखिए एरिया ऑफ ए पी मतलब वृत्त वाला का हिस्सा हिस्सा, इतना का हिस्सा, तो इतना का हिस्सा कहाँ से कहाँ जाएगा लिमिट, देखिए जीरो से रूट थ्री तो हम रेखा में कवर कर लिया, लेकिन बचा क्या, इतना हिस्सा हमको निकालना है, इतना हिस्सा, तो ये रूट थ्री यहाँ पर है, ये पॉइंट पे रूट थ्री है, यहाँ पे टू है, तो रूट थ्री से टू जाएगा, रूट थ्री से टू कवर कर लेगा और यहाँ पे वृत्त का समीकरण रख देंगे, तो ये हो गया हमको इंटीग्रल ऑफ रूट थ्री से टू गया, और यहाँ पे y dx, ये y याद रहे वृत्त का मतलब वृत्त के समीकरण से निकलेगा और ये y का मान रेखा के समीकरण से निकलेगा। क्लियर। अच्छा, अब यहाँ पे लोअर लिमिट जीरो से अपर लिमिट रूट थ्री, और y का मान देखिए कहाँ से निकालेंगे, रेखा वाला, यहाँ पे रूट थ्री है, ये रेखा का है, ठीक है, तो रेखा वाला y का मान यहाँ से निकालेंगे तो x बटे रूट थ्री आएगा डी एस जी, x बटे रूट थ्री, इसमें किसी को डाउट नहीं है, डी एक्स हो गया। अब हो गया इंटीग्रेशन x के रिस्पेक्ट में, प्लस अब देखिए ये integral of root three upper limit two, ये y हमारा वृत्त वाला है, ये वृत्त वाला है, ये वृत्त वाला पोर्शन है, तो वृत्त वाला यहाँ से y का मान निकालिए जी, हम ही निकाल दें क्या, देखिए हम ही निकाल देते हैं, निकालिए क्या होगा, यहाँ पे वाई स्क्वायर बराबर क्या हो गया फोर, अब माइनस एक्स स्क्वायर हो गया जी, तो y बराबर हो गया root under four minus x square, तो y बराबर क्या हो गया डियर स्टूडेंट जी, root under four minus x square into d x हो गया। बस बताइए अब भी कुछ करना होगा, अब तो आप अपने से सॉल्व कर सकते हैं, फिर भी हम कर देते हैं सॉल्व अगर यहाँ तक पहुंच गए हैं तो, तो यहाँ तक आप नोट कीजिए। तो चलिए डियर स्टूडेंट जी इसको हम मिटा के ना यहाँ पे नोट कर लिए, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे। अब यहाँ से चलेंगे तो देखिए यहाँ पर वन बाय रूट थ्री तो भैया बाहर आ गया, ठीक है, किसी को दिक्कत नहीं, lower limit zero to upper limit root three और यहाँ पे d x, okay sorry x भी, एक्स भी होगा, एक बार इंटीग्रेशन कर दूं डायरेक्ट, चलिए इंटीग्रेशन डायरेक्ट कर देते हैं, झूठो बरंग लफड़ा। इंटीग्रेशन तो x का बचा वन बाई रूट थ्री बाहर आया, तो x का इंटीग्रेशन होता है एक्स स्क्वायर बाई टू, इसमें किसी को डाउट नहीं। लोअर लिमिट क्या, लोअर लिमिट जल्दी बोलिए जीरो, अपर लिमिट क्या जल्दी बोलिए रूट थ्री, ओके। अब प्लस, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर समझने वाला बात है, बहुत अच्छे से यहाँ पे समझाना होगा हमको, बहुत अच्छे से समझाना होगा।
समझना। देखिए ये हम आपको बताना भूलिए गए थे, तो खैर कोई बात नहीं, यहाँ बता दिए। देखिए ये जो है ना, वो जो इंटीग्रेशन नहीं पुट किए थे, ये वाला एक्स वाई रूट थ्री कहाँ से आया, तो यहाँ से आया। रेखा समीकरण से हम वाई बराबर मान निकाल लिए थे एक्स बटे रूट थ्री, और ये वाला वृत्त वाला से निकाल लिए थे वाई का मान, ठीक है, कि root under four minus x square. चलिए ठीक है, बताना भूल गए थे, हाँ मतलब एक स्टेप पहले हमको बताना चाहिए था, दो स्टेप जब फिगर हम बना रहे थे, अब तो मिटा दिए। अब ये वाला आप ध्यान दीजिए, ये वाला, ये वाला और ये वाला सेम टू सेम है, बस यहाँ पे फोर है तो यहाँ पे ए स्क्वायर है, मतलब ये फार्मूला है, फार्मूला है। तो फार्मूला होता है x इंटू या एक्स बटे टू इंटू इतना, ठीक है, root under a square minus x square. तो यहाँ पे लिखिए, यहाँ पे लिखिए एक्स मतलब एक्स, यही वाला एक्स यहाँ पर आया और यही वाला ए स्क्वायर यहाँ पर आया, तो यहाँ पे क्या होता है एक्स बाई टू मतलब एक्स बटे टू, और यहीं पे लिखिए या यहाँ पे लिखिए, बात बरोबरे है, a square minus x square, मतलब यही वाला सिस्टम हमारा रूट सहित यहाँ आ जाता है, तो यही वाला सिस्टम रूट सहित root under four minus x square आ गया, ठीक है। अच्छा ये फिर प्लस है तो plus a square by two, मतलब यही वाला ए स्क्वायर यहाँ आया, ठीक है, तो यहाँ पे ए स्क्वायर का मान फोर है तो four by two, four by two, फिर sine inverse x by two, sorry x by a, तो एक्स बटे यहाँ पे यही वाला ए एगो यहाँ आया, तो यहाँ पे ए स्क्वायर है, तो यहाँ पे ए क्या होगा, टू होगा, तो ये यहाँ पे टू हो गया, ठीक है। अच्छा लोअर लिमिट क्या है भैया, रूट थ्री है, तो अपर लिमिट टू है, ऐसे। चलिए भाई चलिए, अब यहाँ पर क्या होगा, one by root three into यहाँ पे upper limit lower limit fill कीजिए, तो यहाँ पे रूट थ्री का होल स्क्वायर मतलब थ्री बाई टू कितना होगा D S three by two, और यहाँ पे लोअर लिमिट फिल करेंगे तो जीरो स्क्वायर मतलब जीरो, तो ये जीरो हो जाएगा, तो ये थ्री बाई टू हम बाहर ही कर लेते हैं, मतलब इतना हो गया, तो इसको हम एक खाई में लिख देते हैं, यहाँ थ्री और यहाँ टू कर लेते हैं, ठीक है ना, यहाँ पे थ्री यहाँ पे टू कर लिया, मतलब कि यहाँ पर थ्री बटे टू रूट थ्री इस तरह से होगा, ठीक है, इस तरह से होगा। और ये प्लस है तो प्लस, अब यहाँ देखिए एक्स बाई टू, तो ये लोअर लिमिट ये अपर लिमिट यहाँ पे पुट कीजिए तो टू बाई टू मतलब कितना वन, और यहाँ वन आया, अब यहाँ इन टू है तो ये टू जब यहाँ पुट करेंगे तो टू स्क्वायर मतलब दो चार, तो चार माइनस चार मतलब जीरो होके ये वाला पोर्शन हमारा जीरो हो गया, जबकि अपर लिमिट टू फील किया। ध्यान से देखिए टू जब ये वाला हम रखे हैं तो ये वाला जीरो हो गया, ये वाला जीरो हुआ, ये वाला वन हुआ, जीरो गुना वन मतलब ये वाला टर्म हमारा जीरो हो गया। अच्छा फिर प्लस, फिर फोर बाई टू मतलब टू लिख लिया, फिर साइन इनवर्स है तो साइन इनवर्स लिख लिया, अब यहाँ पे टू पुट करेंगे टू बाई टू मतलब वन हो गया, इसमें किसी को दिक्कत ना है। फिर माइनस होता है, फिर फार्मूला में ऐसे ब्रैकेट दे देते हैं। अब ये रूट थ्री यहाँ पे पुट करेंगे तो रूट थ्री बाई टू होगा, कितना होगा रूट थ्री बाई टू। और यहाँ पर देखिए रूट अंडर ये रूट थ्री यहाँ पे पुट किया है तो रूट थ्री का स्क्वायर मतलब तीन होगा, तो फोर माइनस तीन तो कितना हो गया वन, तो रूट वन हो गया, मतलब रूट वन का मान वन है तो वन गुना इतना किए तो यही हो गया नो फर्क। आप ध्यान से समझा कीजिए, ध्यान से वीडियो देखा कीजिए। फिर प्लस है तो प्लस, अब फोर बाई टू मतलब यहाँ पे टू हो गया, फिर साइन इनवर्स, अब ये रूट थ्री यहाँ पे पुट करेंगे तो रूट थ्री बाई टू हो गया, रूट थ्री बाई टू, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए किसी भी प्रकार का, और ये स्क्वायर ब्रैकेट नहीं भी दे सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए three by two into root three, इसका जब हम परिमेयकरण करेंगे तो लाइक ये मिल जाएगा हमको रूट थ्री बाई टू मिल जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस, ये टू टू है तो टू, ये और साइन इनवर्स वन, इसकी वैल्यू वन में देखेंगे साइन में तो साइन पाई बाई टू और sine inverse sine pi by two, it means pi by two होगा इतना का वैल्यू। इनवर्स ट्रिगो हम ये सब बताए हैं, किसी को किसी प्रकार का दिक्कत नहीं होना चाहिए। हाँ अब देखिए यहाँ पर रूट थ्री बाई माइनस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो minus root three by two, ये माइनस गुने प्लस तो माइनस, और ये टू है तो टू। अब इसकी वैल्यू क्या होगा जल्दी बताओ, ये सब हम बताए हैं इनवर्स ट्रिगो फंक्शन में, इसमें किसी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, नहीं तो मारा गोड़ हाथ तोड़ दे, पहले हम कह देते हैं। तो साइन इनवर्स और साइन रूट थ्री वैल्यू इसका मान हो गया पाई बाई थ्री, मतलब साठ डिग्री, साइन साठ डिग्री का मान होता है रूट थ्री बाई टू, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, पहले कह देते हैं। तो यहाँ पर हो गया पाई बाई थ्री। अब देखिए, अब देखना उखना ना है, डायरेक्ट कट कीजिए, ये वाला प्लस और ये वाला माइनस चला गया और ये टू टू भी यहीं रह गया, मतलब चला गया, पाई बच गया और क्या बचा, माइनस टू पाई बाय थ्री बच गया। इसको सॉल्व करने नहीं जानते हैं जी, जल्दी से सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में बताइए पाई बाय थ्री, और ये हो गया हमारा वर्ग इकाई, मतलब स्क्वायर यूनिट हो गया, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन अगले वीडियो में बताएंगे।